तो दोस्तों, जब भी घर में कोई सब्ज़ी ना हो या फिर कोई चटपटी सब्ज़ी खाने का मन करे तो बनाइए ये लाजवाब आलू प्याज की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आप इसे एक बार बनाएँगे तो हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने लिए हैं 250 ग्राम आलू। ये मैंने छोटे वाले आलू लिए हैं, इन्हें छील कर धुल लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर सात से आठ प्याज लिए हैं। ये छोटे वाले प्याज लिए हैं, इनको बीच से कट कर लिया है ताकि मसाला इनके अंदर तक अच्छे से आ जाए। तो सबसे पहले हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए पैन में डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे आलू। आलूओं को अच्छे से चला लेंगे और अब हम आलूओं को ढक देते हैं और इसको दो से तीन मिनट तक फ्राई होने देंगे। आलूओं को हमें सिर्फ फिफ्टी परसेंट तक ही पकाना है। तो पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। आलू भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ चम्मच हींग। साथ ही इसमें डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई धनिया के दाने। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और साथ ही इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इनको मिक्स कर लेते हैं और इनको एक मिनट तक पका लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो पकाते हुए हमें एक मिनट हो गया है। अदरक लहसुन भी अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट तक इसको पका लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम कर देंगे। तो पकाते हुए एक से दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। साथ ही इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच सौंफ पाउडर। सौंफ का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। साथ ही इसमें दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। अब इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएँ। तो मसालों को भी हमने अच्छे से पका लिया है। अब इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर का पेस्ट बना लिया है। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको भी थोड़ी देर पका लेंगे। टमाटर को भी मैंने एक से डेढ़ मिनट तक पका लिया है। टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच क्रीम और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच अमचूर पाउडर। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इनको भी हम एक मिनट तक पका लेते हैं। तो बाकी चीज़ें भी अच्छे से पक चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा ग्लास पानी।
और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सारे मसालों का फ्लेवर आलू प्याज के अंदर आ जाए तो इसके लिए हम इसको ढक कर दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। सब्ज़ी भी अच्छे से पक चुकी है। आप इस तरीके से इसे चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आलू कितने अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो बहुत ही टेस्टी आलू प्याज की सब्ज़ी बनके तैयार है। इस तरह की सब्ज़ी आप दाल चावल के साथ या फिर पराठे के साथ खा सकते हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।